हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के संरक्षक Jitan Ram Manjhi आज से मौन धरना प्रदर्शन पर हैं। मांझी सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट पर हाईकोर्ट स्थित अंबेडकर की मूर्ति के सामने मौन सत्याग्रह करने जा रहे थे, तभी गेट बंद होने के कारण उन्हें मूर्ति के पास जाने की अनुमति नहीं मिली। लिहाजा मांझी हाईकोर्ट गेट के बाहर मौन सत्याग्रह पर बैठ गए। इस दौरान उनके साथ भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chaudhary भी मौजूद रहे। दरअसल हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के संरक्षक Jitan Ram Manjhi जैसे ही पटना हाईकोर्ट के पास पहुंचे तो उन्हें नियमों का हवाला देकर मूर्ति के पास जाने से मना कर दिया गया। मांझी को कहा गया कि ये वैसी जगह है जहां किसी भी तरह का धरना या प्रदर्शन करने की अनुमति नहीं है, जबकि हाल ही में जदयू के तरफ से बाबा साहेब अंबेडकर की मूर्ति के पास एक कार्यक्रम करवाया गया था, लेकिन अब मांझी जब वहां पहुंचे तो उन्हें मूर्ति के पास जाने से मना कर दिया गया। मालूम हो कि बिहार विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान CM Nitish kumar पूर्व सीएम Jitan Ram Manjhi पर भड़क गए थे। Jitan Ram Manjhi ने जातीय गणना को लेकर नीतीश सरकार पर हमला किया और उसे गलत बताया। उनके आरोपों पर नीतीश कुमार पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi से तू तड़ाक पर उतर गए। उन्होंने कहा कि मेरी मूर्खता से ये सीएम बना था। नीतीश कुमार के इस बयान के बाद मांझी सदन में ही धरने पर बैठ गए थे। अब उनकी पार्टी नीतीश कुमार से इस्तीफे की मांग कर रही है। आपको बताते चले कि विधानसभा में CM Nitish kumar के प्रजनन दर पर दी गई टिप्पणी और पूर्व सीएम Jitan Ram Manjhi को लेकर दिखाए गए कड़े तेवर ने बीजेपी को नीतीश तेजस्वी की सरकार के खिलाफ बहुत बड़ा मुद्दा दे दिया है और बीजेपी समेत पूरा एनडीए इस मुद्दे को आसानी से छोड़ने को तैयार नहीं है। नीतीश कुमार की गंभीर और नाप तौल के बोलने वाली नेताओं की छवि को खत्म करने की कोशिश उनके दोनों बयान के जरिए की जा रही है। महिलाओं के लिए ऐतिहासिक कार्य करने वाले नीतीश कुमार को महिलाओं के प्रति गलत टिप्पणी करने वालों के रूप में प्रचारित किया जा रहा है। मांझी और बीजेपी के नेता बयानबाजी और धरना प्रदर्शन के बाद अब मौन सत्याग्रह करने जा रहे हैं।
लोकतंत्र की हत्या है और लोकतंत्र में लोक लज्जा, उसके बावजूद आज बाबा साहब bhim rao ambedkar की मूर्ति पर आदरणीय पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi जी के नेतृत्व में जो बाबा साहब bhim rao ambedkar की मूर्ति पर माल्यार्पण करने आए थे, मौन धारण करने आए थे, इसको नहीं करने देना ये अत्यंत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। ये लोकतंत्र की हत्या है। और जिस तरह बिहार की स्थिति बिहार में उत्पन्न हुई है, यहाँ बालू माफिया, शराब माफिया, जमीन माफिया, माफियाओं का राज हो गया और मुख्यमंत्री बीमार चल रहे हैं। अब बीमार का इलाज होना चाहिए, इसलिए बिहार की स्थिति को देखते हुए आज जो स्थिति बनी है उससे स्पष्ट झलकता है कि बिहार में कोई कानून का राज स्थापित नहीं है, लोकतंत्र की हत्या लगातार हो रही है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी आदरणीय Jitan Ram Manjhi जी को पूर्ण समर्थन करती है और जो अपमान इनका हुआ है उस अपमान का बदला बिहार की जनता लेने का काम करेगी।
लगातार कह रहे हैं
देखिए, नीतीश जी तो मुख्यमंत्री रहे नहीं, वो तो बीमार है, लाचार है, उन पर तो कुछ बोला ही नहीं जा सकता है। ये जो बालू माफिया, शराब माफिया और जमीन माफियाओं का राज चल रहा है, जिसने जमीन लूटने का काम किया है, वही लोग दलितों, दलित समाज से आने वाले मुख्यमंत्री को लगातार बेइज्जत करने का काम कर रहे हैं।
नहीं दिया गया सम्राट जी, अनुमति भी नहीं दिया गया, ताला बंद है।
पहले मिल तो ले।
जीने नहीं देना उनके अंदर के हृदय के भावनाओं को प्रकट करता है कि ये कैसे वंशवादी जमींदारी सामंतशाही प्रवृत्ति के लोग बिहार में खुलकर संविधान और संवैधानिक पद का अपमान करते हैं।
मांझी जी दलितों का अपमान नहीं हुआ है क्या?
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।